आपकी घाड़निंग दोस्त कैसे हो सबको हैपी संडे और हमारे गाड़निंग लबर के लिए तो संडे में बहुत सारा काम होता है तो आज मैं आपको मेरे गाड़न में कुछ मेरे नियू सवापिंग की है और स्वापिंग के साथ मेरे एडेनियम और मेरे ग्राप्टिंग एडेनियम में बेड में तो मेरे ग्राप्टिंग एडेनियम में फूल भी आ गए हैं वो सारी बाते में बताती हूँ सबसे पहले मेरा मेरा सबसे चाहिता खुब सूरत एडेनियम दिखाती हूँ आप इसका फूल देखो यह से अच्छी से नहीं दिखा पाती हूं आप देखो अब झेलना बाकी है कितने दिनों से खेल गाए है फिर भी अभी पूरा नहीं खिला है इसमें बाकी है सारे अडेने मेरे देखो ही कलिया ही कलिया आई यहां देखो यहां भी है इसका पूल इतना खुबशूरत है इसके दिखते ही आई जाओ और यह मेरा दूसरा लाल कलर का एडेनियम है आप देख सकते हो इसमें भी बहुत सारी पहले भी पूल आके चले गए और अभी कलिया आई है और इसमें मेरे दो सीर्स पोड भी बने है एक थोड़ा खराब हो गया है तो मेरा तूरंद दूसरा बनना सुवी हो गया है और यह मेरा सबसे बड़ा एडेनियम और इसमें भी फूल आ रहे है और मैंने यहां ग्रफ्टिंग की है यहां आप देखो और मैंने यहां यहां ग्रफ्टिंग की है तो ग्रफ्टिंग में मैंने देखो यह जो फूल है वो ही वाली cutting मैंने यहां लगाई है इसके पत्टे और फूल की कलिल की साइड से मुझे पता चल जाता है यह मैंने यहां ग्राप्टिंग उसकी किले दुसरा मेरे यह देखेश आए कलिया यहां भी मेरे ग्राफ्टिंग में, अभी छोटे से ग्राफ्टिंग में। कूल मटलब कल्या सूरू हो गई है, यह अच्छे से सोव नहीं कर आपाती है। तेनों पर MacGalya आगई है। और इसमें नहीं आई है। सब्हूंभ टूव 2 में आगया और एक थीन में आयाय गूत हरों टॉसरा मेरा एडानय moist दिखाते हूं दे अलगे हा इस अदिखें कि अपना खुब्सूरत दिखता है कि मेरे सारे एडेनियम में कलिया बन गई है फूल भी आ गई है अरे देखो एक कुछ और वेराइटी है इसमें अभी डेल सारी कलिया आ गई है और दूसरा मेरा एडेनियम अहां भी है पर इसमें तो पहले से फूल आके चले गई और यह मेरे सारे ग्राप्टिंग वाले एडेनियम है इसमें अभी कलिया नहीं बन रही है तो मेरा सारा एक्राप्टिंग सक्सेस हो गया है और बाता है मेरा कुछ शॉपिंग तो मैंने एक एक रोटन एक रोटन यह वाला और इसको पहले लिया था यह मेरा पूराना है तो मैंने मेरे पास पाच वेराइटी हो गई है क्रोटन की अब मैं सुरू करती हूं मेरा सबसे चाहिता यह है मेरा स्नेक प्लांट स्नेक प्लांट के साथ है जीजी और जीजी के साथ है मेरे सबसे बड़ी मनी प्लांट और उसके साथ है एक गुल्डन मनी प्लांट अब ही मेरी दूसरी मनी प्लांट का प्लांट है जो मेरे नया लगाया है अब मैं उसके उपर मुझे डंडी छोट छोटी पड़ती है मॉस् ले जाओंगी इसके साथ है फिलोडेंड्रोन मनी प्लांट वेरीगेटिंग मनी प्लांट और ए प्रोकन हाट इसमें भी मैंने चोटी हो गई है अब चोटी तो मैं इसके उपर भी प्लास्टिक की डंडी लगाई है और अब कपडा लगा दोंगी कुछ भी कर दोंगी यह मेर मैंने दोनों को कटिंग से ग्रो किये है यह रेड़ वाला ट्रेसीना महात्मा रेड़ वाला और ग्रीन वाला जो मैंने दोनों कटिंग से ग्रो किये है और यह है मेरा एरिका इसमें से ही मैंने अलग करके दूसरा एरिका बनाया है की राता है मेरा यह तिन कोलियस एक है यह दूसरा है और यह तिसरा जो छुटा-छुटा मेरा कोलियस का प्लांट है मैं पीछे रखती हूँ यहां एक काबर आती है और मेरा सारे प्लांट खीच के निकाल लेती है और यह मेरा विंका आप देख सकते हो मैंने उसको बारिश से बचा के अपने प्लांट को बचा लिया है और कितने ढेर सारे प्लूल आ गए है और इसके साथ-साथ इसमें आप देख सकते हो किसमें बό desde भ्हुत बर्हुन कर्गा फिर एक और जी जी यह कंटा जो एभी कंटा जो ओ लो एब मैंने क्रो इसमेर के अक्यातuser से आरे तहा रिख बना बटाने काथ भूल जाती हूँ अब और यह मैं अब भी मैंने दिखाए था कि में जहां गार्डन में गूलने जाती हूँ वहां से में कॉस्मोस लेक्याई हूँ ön मेरे प्री के कोस्मोस में आप रेख सकते हो कितने धेर सारे फूल हरा मेरा फृ का कोस्म business इसमें देख सकते हो कितने धेर सारे फूलắng गए हैं मुझे लगता है कि फृ के प्लांट भूत हमें खुश कर देता है जेर सारे फूल देखे और यह सारी कट्ण है अधनक्यार्श मेरे सब्सक्राइन काम कंड देने मेरे रहे से हां भी कोई ने देल्ए निरए तवह से सनक्ना सब्सक्रारिण AN सब्सक्राइलन वाहां से वह क्या देख सकते हैं में भी नहीं प्लांट बनना शुरू गुआ है इस बार मुझे ये एमरेस लीली ने कोई फूल देना दिया नहीं है पता नहीं क्यों कोई बात नहीं अगले साथ फूल देंगे और ये में ने करे लेके बीट छिड़के से तो दो प्लांट निकल आए हैं और ये मेरा चंपा है, इस येरू। आहीं करे लिए करें। आहीं करी से अचं हुआ हैं अब दो कर दो लिए ने साहिक को से प्लांट बे साथ कोले ब्रेसित केलिया भी है अर यहां तो अभी मेरा विडियो आया इसमें आपने देखा हैं कितनी सब्लांट पूल आए CT ponto से धिए फिर ने इसमें कल्य आना शुरू हो गई है और यह मेरा पिंग कलर का है इसमें भी अभी तक फूल नहीं आये थे तो अब इसमें भी कल्या बनना शुरू हो गई है मैंने आज ही दुखा दो के इसमें नेली वक्त लगे है चितिया भी है तो आज मैं इसके उपर नीम वाइल का स्प्रे करूंगी और यह मेरा सिंगो नियां फीर से अच्छा हो गया है फीर से बीच में आ गया मेरा प्रिया डेनियम के पूल यह मेरा गुड़हल जो मैंने 10 रुपिय में लिया था कटिंग छोटी सी तो भी अच्छे से सरवाई कर पा रहा है और यह मेरे मिखे निम के सारे अच्छे से सरवाई कर पाए रही है जो मैंने सीड से ग्रो किये है और मैंने एक नया रोज लिया है वो काश्मिरी रोज जो ब सफ्रेला इतना अच्छा चल रहा है तिस रुपिया में में चोट वाशा प्लांट नाई थी अे मेरा मोगरा और यह मेरे अगलोनीमा वो भी अच्छी से चल रहे हैं और इसमें भी नए नए लेख सकती हो कि नई फुटाव आ रहे हैं और ये भी एकलोनिमा में मेरे नई नए बहुत धेर सारे प्लांट निकल रहे हैं तो दूलसी के पेड़ है और ये है मेरा इनलोनिमा पॉनी टेल पाम दोनों भी अच्छे से चल रहे हैं यह लाल बादसा और यह मेरे घुड़हल तो मैंने थोड़ा सा उसको चेंज करके यहां दुख में ला दिया है पहले वो मेरे घर के आगे था तो इसमें भी आप देख सकते हो कलिया है फूल है इधर भी फूल है तो जैसे इने दुख में उसको छोड़ दिया फिर से इसने फ चलाए हैं तो मैंने एक से गंबली में उसको रखा है और यह है और मेरी पालक अब थोड़ी सी बड़ी हो जाएगी फिर में पालक पनीर की सब्जी बनाऊंगी और यह मेरा करन मेरा जहर प्लान का वीडियो आया आपने देखा तो मैंने उसको ऐसे ही बना की रखा है और यहां मेरा फिर से जहर प्लान्ट जो मेरा कल वीडियो आया था मैंने यहां बहुत अच्छी सी धूप आती है तो दिप में मैंने छोड़ दिया है और उपर है मेरे सारे बोगन देलिया और बोगन देलिया में अभी तक फूल नहीं आ रहे हैं और अच्छी सी ग्रोथ हो गई है और मेरा यह टमाटर का प्लांट जो मुझे रिपोर्ट करना है उसको बड़े गमले में और यहां क्या छुपा है यह है मेरी लीली तो कहीं कहीं पूलाता रहता है और मैंने अभी यह लगाया है वाइट अपराजिता सफेद अ सकते सीर्स बनना शुरू हो गया है और यह है मेरे एसपाइगरफन इनके साथ मेरी कृष्टन बेल बलाक सौरी कृष्टन ने गनेश बेल भी लगी हुई है तो इसमें भी पहले फुल दोतीनाथ आना शुरू हो गया है यहां है अगेव ऐसा है मेरा एक छोटा सा गार्डन जिसमें मैं पूरी मेहनत और लगन से काम करती रहती हूं पूरा दिन कितने भी बार में उसके देखती रहती हूं फिर भी मेरा मन नहीं लगता है सुबह में उखते ही मैं जैसे ही ब्रस आथ में पकरती हूं तुरांत मैं पहले अपने गार्डन में चली आती हूं आज उसम मेरा यह गाडन आपको एक अच्छे सी कॉमेंट करना और मेरे वीडियो में मेरे गाडन को देखना तो चलो फिर मिलेंगे इस नहीं टॉपिक के साथ तक बाइ-बाइ